हाई फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल त्या स्क्रिंट कोरिडोर और मैं हूं त्या तो जैसा कि सब जानते हैं हमारे यहां यानि कि कोलकाता में बहुत बारिश हुआ पिछले तीन दिनों से आज भी आप देख सकते हैं बादल का हाल ठीक नहीं है तो इंटर गार्डेन का तो से क्या हाल हो गया देखिए दो दिन से तो मैं उपर आहीं नहीं सकी कि 24 आर्ज बारिश होने लगा है तो इसी हालत में मैं आप लोगों को थोड़ा अपडेट दे देती हूं मेरा गार्डन का क्या हाल चाल चल रहा है तो शुड़वात में ही मैंने आप लोगों को पिछले वीडियो में बोल रहा है बोला था कि मेरे यहां कॉली फ्लावर हुआ है फूल गोभी तो यह देख सकते है इन में भी आये है लेकिन पता ने आप बारिश में इन में फांगास लब जाएंगे या नहीं यह देखिए मिर्ची भी आप देख सकते हैं कितनी साड़े लगे हैं बैंगन ते एक बार मैंने हर्विस्ट कर लिया है दूसरे दफ़ा इसमें फूल आए है और कैपसिकम भी देख सकते हैं चोटे-चोटे कैपसिकम आए है और यह टामेचो देखिए कितने साड़ टामेचो जाए है तो कुजिनों से बिल्कुल धूब तो है नहीं और पौधो का हालत भी वैसा ही है धूब ना मिलने के वज़े से विंटर प्लांट्स तो आप सोची सकते हो एक तो इतना कम टाइम के लिए यह ब्लूमिंग होता है उसमें भी अगर वेदर इतना खड़ाब हो जाता है ऐसा लगता है जैसे पूरा महनत पानी में गया है यह दो महीने के गार्डनिंग के लिए बहुत महनत करना पड़ता है बहुत ही और उसमें भी अगर बारिश हो जाए तो मन बहुत खड़ाब हो जाता है देखिए आज यह कितना बड़ा है मैं आपको यह देखिए मेरा हाथ देखिए इसमें कितना खुबसूरत है कि कई सारे डेलिया यह वाला स्पेंट हो गया जो स्पेंट हो गए वह मैं निकाल दूंगी ताकि नए जो आएंगे वह अच्छे से बड़े-बड़े खिलेंगे आज इतने दिनों के बाद मैं उपर रही हूँ एक चीजस में बहुत अच्छा है कि इंप्रेशन बहुत अच्छे खिलने लगे यह देखिए हाला कि तब में पानी बैठ गया था मैंने अपी सब उनको एमटी किया लेकिन पुरा भर गया है यह देखिए यहां पर भी यह देखिए पूरा एक दम भड़ गया इंप्रेशन से यहां पर टोड़ेनिया भी अच्छे से चल रहे है लेकिन टोड़ेनिया का तो एक ही प्रॉब्लम है थोड़ा सा ज्यादा पानी हो जाता है तो यह खत्म और बोगन वीलिया देखिए कितने अच्छा फ्लावर इंपया है और बारिश हो जाने के वज़े से ना सारे फ्लावर जहर रहे हैं बोगन वीलिया के वहां उपर भी मेरे सारे बोगन वीलिया है कई सारे एक और डालिया इस साल देह लिया तो मेरे यहां बहुत अच्छा की लिए मैं खुश हो एटलिस इंसान करते करते ही सीखता है और मैंने भी अभी सीखा है किस तरह से इनको आप अच्छे से कर पाएंगे खीला पाएंगे सौरी यहां पर जो पिटुनिया शेट के अंदर थे वो लोग वह तो रैसे तो अच्छी ब्लूम कर रहे यह स्टेर के इस पर देखिए इनका भी हालत बहुत खड़ब है जो डाइरेक्ट पानी के नीचे था उनका हालत बहुत खड़ब है यह जैड़बेडा देखिए यह अच्छे से दो दिन धूप आए तो पाधे कभी काफी अच्छे हो जाएंगे यहां देखिए प्रसंतमम हम बेंगाली में इनको चंद्रमॉली का बोलते हैं यह एक और यह लो भी काफी साड़े खिल गए ज्यादा तरी छोटे-छोटे बॉम बंबं वेराइटी के निकले अब क्या कर सकते हैं जो है उसी से काम चलाना पड़ेगा मैंने गेंदे बहुत पहले लगाए थे तो ज्यादा तरी ब्लूम होके खतम हो गए अब नए लगाऊंगी मैं उस तरफ मेरे कई साड़े रखे हुए हैं तो वेदा थोड़ा ठीक होगा तो फिर से यह देखिए एक में कितने सारे आई हुए है यह मुझे बहुत पसंद है एस्टर यहाँ देखिए यह इंदे मैं लाके रख्यू लेकिन रिपर्ट करने का टाइम नहीं मिला है चोले शो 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 उनको रिपर्ट नहीं करूंग इसी में रखूंगी ग्रोबैग म यह दिखिए कुछ और यह बहुत खूबसूरत कलर है और यह ऐसा ही रहेगा भी एक महिने के लिए ब्लूम होने के बाद वैदर अच्छा रात ऐसा ही रहेगा यहां पर भी काफी क्रिसंथमम ब्लूमिंग पर आ गये हैं एक विक में सब क्रिसंथमम खिल जाएंगे और अगर ऐसा बारिश का वैदर रहा तो सब खतम भी हो जाएंगे अब तो मैं सिर्फ प्रे कर सकती हूं थी भगवान वैदर को थोड़ा अच्छा कर दो बहुत मैंनत करना पड़ता है विंटर गार्डेन के लिए और अगर वही बारिश वैदर के वज़े से खड़ाब हो जाए ना बहुत दूख होता है क्योंकि यह तो फिर से हमको अगले सान मिलेगा तो यही है आफ्टर रेन मेरे गार्डेन का हालत ओके फ्रेंड्स अगर आपको अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिए और अगर आप नए है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए थैंक यू सो मच